हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी मैं आसा करता हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे सांदार होंगे और जवाल जास्त होंगे एक बार फिर मैं आपका अपने परिवार टार्गेड विधनकित में स्वागत करता हूँ जल्दी से जुड़ जायेगा और बताईएगा आप सभी कैसे हैं सभी को भई कुड मॉर्निंग राम-राम राधे-राधे देखते हैं वही कौर जुड़ चुका है सौनी आदव अंजली प्रीज्ट इस पंकत सिंग वेरी बूर्निंग राजलक्ष्मी साक्षी आदव जूही स सभी को very good morning जल्दी से जुड़ जाईएगा भई फिर अपने सहसन को start करते हैं और आज देखते हैं हम fraction अरविंद पाल प्रिंसी प्रभात कुमार पी ओपी भी जुड़ चुके हैं हरसित पांडे बबीता यादव ठीक है जल्दी से जुड़ जाईएगा और सहसन को share कीजिए अपने दोस्तों के साथ फिर अपने सहसन को start करते हैं अरविंद पाल ठीक है भई देखो दोस्तों अब हम अपनी सहसन को start करते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा जो chapter है वो fraction और decimal चल रहा है मैंने कल आपको decimal समझाया था कि आप decimal क्या होता है decimal के दो part होते हैं एक हमारा सांत और एक सांत ठीक है सांत जो होता है उसमें भी दो तरीके के होते हैं कौन कौन से होते हैं दोनों एक होते हैं non terminate but recurring एक होते है non terminate non recurring वाले फिर उसको हमने बताया था कि fraction में हम किस तरीके से Changes कहल लेते हैं जो इस पर बार लगा देते हैं बार का मतलब होता है कि वो सेंग केyा बार बार रिपीट हो रही होती है ऐसके बाद क्या करते हैं बार लगाने के बाद में उनको हमने जोड़ना घंताना सीखाता इन सारी चीजों को आज हम देखते हैं भाईयो अपना fraction के बारे में कल जहां तक हमने कोशन किये थे उस कोशन के बाद के कोशन को आज हम देखेंगे जहां तक कल हमने कोशन किये थे उसके बाद के हम कोशन को आज solve करेंगे और बड़े ध्यान से बड़े इंट्रेस्ट के साथ आपको पढ़नी है सारी चीजें और समझ नहीं है देखो कल मैंने आपको बताया था कि छोटी या बड़ी भिन को हम किस तरीके से निकालते हैं कल एक दो बच्चे की क्यरी थी तो मैं आपको इस वाले कोशन को एक बार दोवारा समझा देता हूँ कि भई हम बड़ी भिन या छोटी भिन या बड़ा फ्रेक्चन या चोटा फ्रेक्षन या बिगस्ट या इस्मॉल एस्ट ये सारी चीजें हम निकालते किस तरीके से हैं ठीक है और या क्या किते हैं हम को ascending order descending order में किस तरीके से लगाते हैं तो आप सभी को पता होगा कि ascending order होता है हमारा बढ़ता किरम और descending होता है हमारा घटता किरम धूर तो उसके लिए थोड़ा समय आपको revise करा दे रहा हूँ चीजों को जो कल मैंने बताया था उसके बाद हम अपने fraction के question को करेंगे भाई देखो धियान से समझेगा जैसे कि यह लिख रहा है देखो 11 बटा 13 9 बटे 11, 3 बटे 4 और 5 बटे 7 तो हमने करना क्या होता है cross multiply करनी होगी क्या करना होगा भई cross multiply करनी होगी cross multiply के लिए देखो क्या करते हैं जैसे कि आप इस चीज को समझेगा बड़े धियान से जैसे कि देखो इसमें पूछ रहा है छोटी बिन अकर इसमें एक चीज और धियान रखने वाली बात ये है धियान क्या रखना है धियान ये रखना है अगर छोटी बिन पूछ रहा है तो छोटी वाली वेलू को लेकर चलते रहो अगर बड़ी बिन पूछ रहा है तो आप बड़ी वाली वेलू को लेकर चलते रहो ठीक है भई देखो समझेगा मैंने cross multiply करी 11 की 11 में गुणा करी तो ये कितना हो गया 121 ठीक है फिर हमने 13 की 9 में गुणा करी तो कितने होगा 117 मालब यह 121 है और यह हमारा 117 है अब आप एक बात बताईएगा कि 121 चोटा होता है या 117 बड़ा चोटा होता है तो हमें पता चला कि 117 चोटा होता है तो हमें 121 को नहीं लेना है क्योंकि हमसे छोटी वाली भिन को पूछ रहा है फिर आगे क्या करना है जो आगे की 2 भिन बहें 2 फ्रेक्शन में उनकी मल्टिप्लाई करनी है जैसे कि हाँ पर गुणा करा इसकी 9 की 4 में गुणा करी तो 9 चोटा कितने होगे 36 और 11 की 3 में मल्टिप्लाई तो कितने होगे 11 तिया 33 होगे ठीक है बई अब हमक पांच चोग 20 आपको पता है कि बई 21 वैलु को बड़ी होती है और 20 वैलु चोटी होती है तो इन दों में चोटी वैलू है मारी 5 बटे शाथ तो इसका अंसर आ गया था कितना हुआ वह 5 बटे साथ इसका अंसर आ गया था ये कल मैंने को आपको करा दिया था बाई ठीक है यह वाला मैंने आपको कोशन करा दिया था अब हम आगे नेक्स कोशन के तरफ अपने बढ़ते हैं ठीक है डवलो टी सी रादे रादे अलका वेरी गुड मॉर्निंग वही सीमा मौरिया भी वेरी गुड मॉर्निंग ठीक है अब जल्दी से देखो आप जोड़ जाईएगा औ अबीद आलम वेरी गुड मॉर्निंग वही सभी के लिए वेरी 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 गुड मॉर्निंग ठीक है अब आपको करना क्या है सहसन के साथ जुड़ जाईएगा और जुड़ने के बाद अब हमारे आगे चीजों को देखते हैं हाँ आप कह रहे हो कि ज्यादा बड़ी वे देखो fraction के लिए कई सारे तरीके होते हैं करने के solve एक देखो तरीके ये वाला भी होता है जैसे कि मैंने लिख दिया हाँ पर 3 बटे 5 यहां लिख दिया मैंने 5 बटे 7 और माली हाँ पर लिख दिया 11 बटे 13 अगर आप से इसमें पूछने लगए कि एक्चुल में इन में कौ कि भिन्न आती है तो इसमें यह देखना होता है यह देखियो आई यह आप पर देखो कोई भी अगर जो भिन्न होती है वो जो भिन्न होती है वो क्या होती है हमारी अंस बटे हर क्या होती है अंस बटे हर मतलब इंगलिस में बोलते हैं हम आप फ्रेक्स एन इस इकल टो डिन अगर इन दोनों के बीच का डिफ्रेंस इक्वल है इन दोनों के अगर अंसका और हर का यदी डिफ्रेंस इक्वल है देखो अगर denominator upon denominator का यदी आपका difference equal है क्या equal है? अगर आपका difference equal है तो आप बस इतना ध्यान रखोगे क्या ध्यान रख सकते हो वही? अगर difference equal है, तो जिस भी भिन' का अंस वड़ा, वो भिनवड़ी, जिसका अंस छोटा वो भिन' हमारी चोटी होती है तो देखो यहाँ पर देखो कि आप difference कितने का है 2 का, यहाँ भी difference कितने का है 2 का, और यहाँ पर भी difference कितने का है 2 का difference होता है, तो आप देखो कि इसमें सबसे बड़ी भिन कौनसी हो गई 11, उससे चोटी भिन कौनसी हो गई 5, और सबसे चोटी भिन कौनसी हो गई 3, और सबसे भी भिनने का difference equal नहीं है difference equal नहीं है तो आप इनको क्या कर सकते हो difference को equal बना सकते हो आज सर आपने कुछ question SW के लिए दे थे उन में से question 18, question 23 और question 26 number प्लीज रिपीट करवा दीजिए 18, 23 और 26 तो पिरिया राटे देखो 18 question number 18 बोल रहे हो तो 23 तो यही रहा question number 23 तो मैंने यह बता दिया question number आप कह रहे हो 18 तो question number 18 भी मैं बता दे रहा हूँ एक बार भई अगर आप वो problem है उस वाले question में तो अच्छा अभी question number 18 और यह वाले तो question भी हम कराएंगे 18 और आगे वाले जितने भी question है यह वाले question hw के लिए नहीं दिये थे यह वाले question हम आज इने solve परेंगे यह question हमारे fraction के हैं अब समझिया का देखो फ्रेक्शन में यह सारी चीज़े हमने पढ़ी कि छोटी भिन कैसे निकालते हैं बड़ी भिन कैसे निकालते हैं उसको descending order में किस तरीके से लगाते हैं ascending order में किस तरीके से लगाते हैं ठीक है आज हम देखते हैं सतद भिन पूलता है continuously भिन को continuously भिन के बारे में question number पहले आप इसको समझेगा देखो पहला question number देखो जैसे कि आपका यह है आपका 16 question number यह है आपका 16 question number 16 को करने से पहले आपको इस चीज़ को इस दियान से समझेगा देखो इस question को करने के आपके दो method होते हैं सुसान्त राधे राधे भई हाँ छाया आप बोल रही है सही बात है आपको जो difference है उसको equal बनाते हैं difference को equal बना के भी आप चीज़े solve कर सकते हैं ठीक है आगे समझेगा चीज़े देखो जैसे कि यह लिख़वाए 1 प्लस 4 अपाउन 2 प्लस 3 अपाउन 4 5 माइनस 1 अपाउन 2 माइनस है 1 अपाउन 2 10 डिवाइड है हमारा 2 तो देखो इस वाले question को करने के ना हमारे कई तरीके होते हैं एक तरीके तो बिल्कुल basic वाला method होता है तो पहले आपको मैं basic वाला method बता रहा हूँ ऐसे वाले सवाल के लिए करने के लिए ठीक है अब फिर आगे समझेगा जैसे कि देखो यह लिख़वाए वन पिलास पोर अपाउन टू पिलास थ्री अपाउन फाइव माइनस वन अपाउन टू यह माइनस का लिख़वाए वन अपाउन टू टैन डिवाइड टू टैन डिवाइड केतना है वाई यह टैन डिवाइड हमारा है टू है ठीक है के लिए नहीं दीख रहा सालू यादव DP का उपाध्या है सीरियल वाई तो कर रहे हैं हम कोशन कल हमने 14 तक कोशन कर लिये थे ठीक है 14 के बाद हमने कोशन नमबर कर रहा 15 मैंने आपको ये SW के लिए बता दिया था कोशन नमबर 14 और 15 बता दिये थे अब हम कोशन नमबर 16 को सॉल्व कर रहे हैं देखो कोशन नमबर 16, 17, 18 ये वाले कोशन को हम सॉल्व कर रहे हैं ठीक है आप इस चीज से भी भिखल रहीएगा ठीक है अब आगे समझियेगा देखो जब कभी भी इस ताइप का कोशन आता है तो इसको सॉल्व करने का क्या तरीका होता है तो करना क्या है इस वाले कोशन को सॉल्व करने के लिए ध्यान से समझियेगा करना क्या है करने के लिए क्या करेंगे हम नीचे से उपर की तरफ सॉल्व करते हैं इसे कोशन के लिए नीचे से हम उपर की तरफ solve करते हैं ऐसे question के लिए तो सबसे पहले क्या करेंगे हम इसको solve करेंगे सबसे पहले क्या करेंगे हम इसको solve करेंगे इसको solve कैसे करोगे देखो ये लिखा हुआ है 5 दुनी 10 10 में से 1 गए कितने होगे 9 बटे 2 तो 2 होगा ये 2 कहा पहुंच जाएगा उपर अगर ये 2 उपर पहुंच जाएगा तो इस चीज को समझियेगा भी देखो दिहां से ठीक है अब यह आपका क्या होगा यह हमने पूरा complete solve कर लिया यह हमने complete solve करा और यह solve केतना करा 5-1-2 इसको solve करणा पांच दूनी दस दस में से एक गए नव, नौ बटे दो आया ये वाला दो हमारा उपर पहुंच गया अब हमको क्या करना है देखो इसको solve करना है, अब इसको solve करोगे तो कितने होगे, तो ये कितने होगे, नौ दूनी 18, 9 दूनी 18 98 और 6 कितने हो गए? 24 कितने हो गए? इसको भाद में देख लेगे हैं अपर ठीक है पहला आप इससे देखेगा यह देखो दुबार समझेगे 9 कहा पहुंच जाएगा आपका ऊपर अब इसका मतलब है यहां तक यह solve करने के बाद कितना आ गया? यह आ गया 1 प्लस 9 चोक 36 बटे कितना आ गया 24 बटे कितना आ गया 24 आ गया बटे में कितना आ गया 24 आ गया अब देखो यह कितना होगा 24 एकम 24 24 और 36 कितने होते हैं 24 और 36 और 6 कितने होगे 30 30 कितने होगे 60 तो यह कितना आ गया भी 60 बटे 24 60 बटे 24 तो 6 से काट और 6 चौक 24 और 6 से काट और 10 या आप 2 से काट लो इसे 2 दूनी 4 और 2 पंचे कितने होगे 10 तो ये कितना आगया 5 बटे 2 देखो इसको complete solve करने के बाद कितना आया हमारा 5 बटे 2 आया कितना आया भई 5 बटे 2 आया इसको solve करने के बाद तो यह हो गया हमारा देखो 5 बटे 2 और यह हमारा minus का यह कितना है भई 1 बटे 2 तो देखो 10 को जब 2 से भाग करोगे तो कितना जाएगा 5 बटे 2 कितना जाएगा 5 बटे 2 तो यह देखो कितना होगा 5 बटे 2 और यह minus कभी कितना होगा 5 बटे 2 और 5 बटे 2 में से जब 5 बटे 2 घटाओगे तो answer कितना जाएगा भई 0 अब यह बताईएगा कि यहां तक इस वाले method से चीज़े समझ आई है या नहीं आई है यह वाली चीज़े समझ आई है या नहीं कवीता पिर्जापती सभी के समझ नहीं आया जोती देवी साक्षी यादव सर्जी एक बार फिर से पूजा कुमारी वेरी गूड अभी बताता हूं वही देखे हो साल यादव आप किस टाइप से सॉल्व करते हैं उस चीज़ को भी देखेगा देखो इसको सॉल्व करने का एक तरीका और इस question को एक बार और बता रहा हूं है बड़े ध्यान से समझना है यह आपका basic method है आप इससे क्या होता है basic method कभी भी fail नहीं होता है ना ही उसमें कभी problem आती है man problem क्या होती है आपकी समझो अगर आप दूसरा method जो है न वो थोड़ असा अगर आप करोगे तो चीज़े दिक्कत मजाती है trick भी बता दूँगा मेरे भाई समझने की कोशिस कीजिएगा द्वारा समझिएगा देखो यह लिखा हुआ है हमारा one plus four upon two plus three upon five minus one upon two इसको देखो बाद में देख लेंगे पहला आपके वल इस चीज़ को ही समझने की कोशिस कीजिएगा देखो यह कितना है पहला आपको हमे इसाल करना है यह वाली जब आप इसे सॉल करों गए तो कितना उगकर ऊपर अरेग्हा अपना नो कहा पहुँँ है उपर, अप देख 720 बटे कितना है नौ तो यह कितना है एक वाला जो 9 है कहा पहुंच गया हमारा उपर यह वाला 9 कहां पहुँच गया उपर अब देखो यहां से कुणा करो 24 है कम 24, 24 और 36 कितने होगे भई 40, 24 और 36 कितने होगे 40 और यह कितने होगे 40 बटे 24 और आपका माइनस में अल्डेडी कितना 1 बटा 2, जब 10 को 2 से भग करोगे तो कितना जाएगा 5 अब बटाइएगा अब पांच बटे 2 में से जब आप 5 बटे 2 को माइनस करोगे तो आपका यह बन जाएगा भई कितना 0 यह कितना बन जाएगा 0 अब बताईएगा best methods success रहा फिर से डव टी सी बहुत सही बात करें, आप समझ येगा ये वाला आपका method होता है, ठीक है, ये ना आपका बिल्कुल basic method होता है, इसमें कोई भी problem बाली बात नहीं होती है, अब जल्दी से मुझे why करके type बताईएगा या थंब भेज़िएगा कि आपके समझ आया या नहीं अगर समझ आ गया है, तो ह सहंदार, ठीक है, अब आगे हम देखो, कोशिस करते हैं, next question की तरफ, next question की तरफ, अब हम रुख करते हैं, हमारा next question, क्या है भी देखो, ये रहा हमारा question number 17, देखो, actual में जो दूसरा वाला method है, उसमें हल किसी आप problem कर सकते हो, ठीक है, sir paper 2 कब कर आओ गए, देखो मैं आपक इसके बाद आपका simplification स्टार्ट होगा, simplification के स्टार्ट होने के बाद, ये कह रहे हैं, best strategy, बहुत बढ़ी हावात है, thank you भई, ठीक है, आप दिहान रखिएगा, करना क्या है आपको, जूम कर रहा हूँ मैं question को, रुको, एक मिनिट भई, ठीक है, देखिएगा भई, अब समझिएगा भई question को, देखो, अब देखने की कोशिस कीजिएगा, और इससे करने की कोशिस कीजिएगा, देखो, अब एक बात और समझनी है, क्या, आपकी जो ये, आपका class जो चल रही है, ये आपकी class, level 1, level 2 दोनों के लिए है, level 1 और level 2 के ही लिए है, बड़ी-बड calculation में time लगता है, सर, ये छोटा था और कोई method करा दो, अगर आप दूश्रे वाले method से करोगे ना, वो भी इसी से निकला हुआ है, उसी में भी क्या होगा, उसमें भी आपको calculation करनी होगी, साक्षी, ठीक है, उसमें भी आपको calculation करनी होगी, ठीक है, आप समझ येगा देखो, अब calculation से तो बचही नहीं सकते, अगर आप महत पढ़ रहे हैं तो, ठीक है, तो आपको calculation आनी ही चाहिए, सर, आज से मैं basic से, अच्छा, basic से मतलब मस्त है, तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, अब आगे समझ येगा, ठीक है, अब देखो, समझने की कोशिस कीजिएगा, ये कितना लिख सही एक बटे 2, फ़र upon में लिख हूआ है, ये लिख समझ से की गई जिया, और इसमें की बछूआ की जीजिए है, बहुत आसान बात है, बस समझने की ड्रीक हैं, पहले इसको solve करोगे, मैंने बता है, बस आपको नीचे से न ऊपर की तरफ चलना है, नीचे स बाटम से तौफ की तरफ चलना है तौ ये कतना हुगा बिख चार एकम चार को कितने हो गए uपर और चार केतने हो गहे नुँआ यह नुँआ जा है fino यह तौ ओगए यहूपर यह नुदू आ गया इहां अर पर तो नो यहां आ गया, तो पांच पहां पहुँ जाएगा फिर आपका उपर पहुंच जाएगा, पांच कहां पहुँच जाएगा उपर, अब समझ है, हो गया देखो सम्हेम्च, कितने होगे विए तीन बटे पांच, अपन में कितना रहेगा, हमारा नौ, अगर अपन में हम ऐसी ही तो लिखने देखो 3 बटे 5 गुणा 3 बटे 5 गुणा सही क्या है क्या भी हमने एक बार कोशन को देखता हूँ मैं दौरा 4 एक दूर 5 5 बटे कितनी होगे? 4 तो 4 हो गया हमारा यहाँ पर 4 हो गया हमारा यहाँ पर तो अगर 4 यहाँ पर हो, कितने होगा 5 यह 5, 5 अच्छा 9. तो यह 9 बटे 5 है. 5 पहुंच गया हमारा उपर. 5 पहुंच गया हमारा उपर. देखो, 5 उपर जायेगा ये. 5 कहां जायेगा? उपर. ठीक अभी, दिहान से समझेगा. देखो, ये कितना होगा भई? पहला आप इसको भी देखिएगा, बहुत द्यान से समझो, बहुत आसान चीजे हैं, hard नहीं है, यह होगा, दो एकम, दो और एक कितने होगे, भी तीन बटे दो, कितने होगे, तीन बटे दो, यह solve करके कितना रहा है, कितना रहा है भी देखो, दो आरा समझो, चार एकम, चार बटे पांच करोगे, तो आप इसको solve करने के लिए क्या करोगे, तो को तीन बटे दो, 5 पहुंच जाएगा ऊपर, और 9 रहेगा आपका नीचे, 9 रहेगा आपका नीचे, तो आप करोगे, 3 तीन टिया 9, तीन दुनी कितने होगे 6, तो 5 बटे कितने होगे, आपका 6 आंसवर हो गया तो पांच बेटे च्छे आंसर इसका हो गया देखो बहुत बच्चों के आंस्वर आप ही गए हैं बहुत बढ़ी हावी बहुत सांदर बहुत जवाजस्त और अब हम अपने नेक्स कोशन की तरफ चलते हैं ये वाले कोशन को भी देखुएगा अब कोशन को थोड़ा सा मैं बढ़ा कर रहा हूं देखो ठीक है अब मैंने बढ़ा कर दिया है तोड़ा सा आप इसको एक बार पढ़ने की कोशिश कीजिए फिर इसको हम सॉल करते हैं यह लिखवा है वन अपॉन थी प्लस टू अपॉन टू प्लस वन अपॉन टू यह वाला हमारा कोश्चन है हाँ जी नमन्त प्रजापती कह रहे हैं एकदम करेक्ट है जेपी आदव इसका भी आंस्वर आ गया भी इनका तो बहुत अच्छे पांच बटे इसका आंस्वर बता रहे हैं यह वीनु आ गंगवार आप वेरी गुड बार्निंग भई अब कोश्चन पर धियान दीजिएगा यह लिखा हुआ है भई हमारा 1 upon कितना लिखा हुआ है 3 फिर कितना लिखा है 2 upon 2 पिलास 1 upon 2 ठीक है देखो जहां ट्रिक की ज़रूरत है न मैं वहाँ आप पूर ट्रिक बताऊंगा सर मैं समझ में नहीं आ रहा निक कुमारी हैं कौर हैं जो भी इसमें क्या बात समझ में नहीं आ रही जल्दी से मुझे बताईएगा एक तो आप लेट जुड़े हैं और लेट जुड़ने पर आपकी यही पैनल्टी है कि चीज़े समझ में नहीं आएंगी ठीक है तो आप स देखो मेरी एक बात समझने की कोशिश कीजिएगा यदि आपको math सीखना है तो उसके लिए आपको करना क्या होगा आपको continue class लेनी होगी सारे concept सीखने होगे और सुरू से क्लास में जुनने की कोशिश कीजिएगा यदि आप बीच में क्लास में आते हैं निक की कौर तो इसमें क्या बात समझ में नहीं आई है ठीक है मेरे जैसा करने वाले नहीं मिलेंगे सुसांत मेरे भाई पढ़ाई पर ध्यान दो थोड़ा सा तो आपको करना क्या है जो basic basic आप इसे समझो ये देखो समझो ये हमको करना क्या है पहले हमें ये वाली value solve करनी है तो देखो दो दुनी 4 चार अरे कितने होगे 5 तो ये कितना गया है अपर 5 कितना गया 5 अब ये 5 बटना 2 है तो ये 2 उपर पहुंच जाएगा वह ये 2 कहां पहुंच जाएगा उपर ये कितने होगे बही 19 ये वाला 5 कहां पहुंच जाएगा उपर तो इसका मतलब इसका answer कितना गया मेरे भाईयों और भावी शिक्षकों इसका answer कितना गया 5 बटे 19 इसका answer आगया बही ठीक है इसका answer आगया 5 बटे 19 अब बताईएगा भी जल्दी से कि समझ में आया या नही ठीक है पांच बटे 19 देखो बहुत बच्चों के answer आगये है निक्की को और कहां है जल्दी से बताईएगा भी मुझे समझ में आया या नहीं आज जेपी यादव करें मेला सही था ना सर मेला तो अभी भाई कहीं गए नहीं है हम SMS नहीं करते हैं बहुत कोई नहीं अब बताईएगा समझ आया या नहीं बस मुझे इतनी बता दीजिएगा Message की कोई ज़रूत नहीं है आप बस Class पे दिहां दीजिएगा comment करने की कोई ज़रूरी बात नहीं है लेकिन अगर कोई चीज समझ में नहीं आ रही है तो वो बता दीजिएगा अर्वींद पाल करें सर फर्स्ट पेपर में आता है हाँ ये फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर के लिए आप टेंस्ट ना लीजिएगा मैं आपको प्रेक्टिस सेट कराऊंगा क्लास में जल्दी चे बताईएगा समझ आ गया तो बहुत अच्छे बात आप हम नेक्स कोईशन अप इस वाले कोशन को भी करने की कोशिश कीजिएगा तहchron सब्सक्राइब करके की कोशिशस कीजिएगा थीद्या जल्दी से जूम कर लिया है थोड़ा हाई लेवल पढ़ाईयेगा सर शूसांत मेरे भाई हाई लेवल में ही आती है सारी चीज़े मने यही सारी चीज़े आती है इसके बाद आप एक चीज और समझेगा अभी इसमें ये भी बताना है कि अगर जैसे कि माली वैलू ही दे दी आप 16 बटे 35 करके या 35 बटे 16 करके तो वहां से इसके बाद वही सारी चीज़े करांगा टेंशन लालो हमवर्क नहीं दे रहे हैं गुरू जी प्लीज सुसांत को ब्लॉक करो अभी ब्लॉक कुछ कहते नहीं रहे हैं यह ऐसा कुछ कहेंगे तो ब्लॉक कर दिया जाएगा यदि कोई उल्टी सीधी कमेंड करता है ठीक है पढ केवल इस पर दियान दीजिएगा कोशन पर यह वाला कोशन बड़ा बहतरी सांदार और जवल जस्त कोशन है ठीक है आप इसको भी समझने की कोशिश कीजिएगा देखो यह लिखा हुआ है भई एक माइनस पांच बटे ठीक है यह कितना लिखा है भई साथ पिलस एक बटे चार पिलस एक बटे और यह कितना लिखा दो पिलस एक बटे ती यह हमारा देखो कोशन है इसको करने का बहुती वहतरी यह बहुत बेसी का आपका तरीका है ठीक है अब देखो समझो इस वाले कोशन को गई यह कोशन क्या है देखो यह रहा हमारा यह वाला कोशन तो देख यह फिर करनी है तो अलुट औरहे अपने 29他 साथ कहा पहुंच गहा वइंट बाइएगो ने है islands 7 में गुणा करनी है 31 की multiply करनी है 7 में तो देखो 7 एकम 7 और 7 कितने होगे 21 और 7 एकम कितने होगे 7 31 321 और 7 कितने होगे 224 कितने होगे मेरे भाईयों और भेहनों 224 अब ये देखो ये solve करके यहां आगया कि 1-5 बटे ये कितना आगया 224 बटे 31 224 बटे 31 और ये वाले 31 कहां पहुंच जाएगा भई ऊपर पहुंच जाएगा ये ऊपर कहां पहुंच जाएगा तोप पर पहुंच जाएगा अगर ये तोप पर पहुंच जाएगा 224 एकम 224 और 31 पंजे ए घटा तो 224 एकम 224 माइनस देखो 5 एकम कितने हो गए 5 और 5 तिया कितने हो गए 15 155 इसको जब आप माइनस करोगे देखो 14 में से 5 गए 9 14 में से 5 गए 9 और 21 में से 15 गए तो 6 तो ये कितना आ गए आपको 69 अपॉन 224 ये हमारा आंसर आ गया कौन सा उप्षन है हमारा A A हमारा ये आंसर है ठीक है आगया देखो ये वाला भी कोशन हमारा बढ़िया कोशन है इसको भी समझने की आप कोशिस कीजिएगा ठीक है अब मैं ही करा दे रहा हूँ इन वाले कोशनों को जल्दी जल्दी से ठीक है आप टेंसन नहीं लीजिएगा केवल कोशन को दियान से समझिएगा और पढ़िएगा बस बाकि इतनकी प्रैक्टिस जरूर करते रहिएगा प्रैक्टिस मेंक से में परफेक्ट ठीक है देखो यह लिखा हुआ है जैसे कि हमारा 1 upon 3 plus 1 upon 2 minus 1 upon 7 upon 9 यह 7 upon 9 है इसको solve करने का देखो वही तरीका तो देखो यह 9 पहुँच जाएगा आपका उपर यह 9 पहुच जाएगा आपका उपर और फिर ही कितना हो जाएगा देखो आप चाहें करने के लिए आप ऐसे भी कर सकते हैं यह कितना हो गया वही 1 कितना हो गया मेरे भाई ये हो गया देखो 1 upon 3 plus 1 upon कितना हो का 1 upon ये 9 उपर पहुँच गया ये 9 क्या पहुँच गया उपर तो ये हो गया हमारा 2 minus 9 बटे 7 अरे ये 9 उपर पहुँच गया अब देखो 7 दुनी 14 14 मैंसे 5 गया कितने बचे अरे 7 दुनी 14 मैंसे 9 गया कितने बचे 5 और ये 7 कहां पहुच गया उपर 7 कहां पहुच गया उपर अब ये देखो ये हो गया 5 तिया 15 5 तिया 15 15 और 7 कितने हो गया 15 और 7 कितने हो गया 22 तो ये कितना आ गया बचे 5 तिया 15 और 7 कितने हो गया तो यह हो गया बाइस और पांच कहां पहुँच गया वही उपर और प्लस में कितना जोड़ा हुआ है 17 बटे 22 अब देखो 17 पांच 22 को 22 से जब भाग करोगे तो डिवाइड करोगे तो कितना जायागा एक इस कांसवार आ गया D4 D4 आ गया ठीक है आगे समझेगा देखो इस वाले कोशन को आप हॉमबर्क में कीजेगा भई यह आपका हॉमबर्क है ठीक है अब आपके देखो यह वाले जो कोशन है मैंने वो करा दिये हैं अब फ्रेक्शन में आपको समझना क्या है देखो भई एक मैं आपको कोशन दे रह ठीक है, मैंने लिखा नो स Members 1 बॉटे नॉ पिर मैंने लिख़ भई नो सही नव बॉटे नॉ लिखो इसको और यहां पर गुडा कर लो आप 9 की, यहां multiply कर लो आप 99 की, यहां पर आप multiply कर लो गई 99 की, यह आपके 3 question है, इन 3 question को हमें solve करना है, तो यह किस तरीके से solve करते हैं, यह वाली सारी चीज़ देखेगा, फिर इसका basic method क्या होता है, फिर मैं एक trick बताऊँगा, और वह उससे थोरी को समझ में आता है इंदर राज आप सही से लिखेगा आप क्या लिख रहे हैं पता नहीं चल रहा है भई ठीक है आप समझियेगा भी चीजों को ठीक है आप देखो समझो मेरे भाई ठीक है आप एक सिक्षक हो और आप इस देश का भवियस्षय त्यकर रहे हो आप जितने अच्छे सिक्षक होंगे आप उतना ही अपने देश का भवियस्षय को आप उजवल बना सकते हैं तो आपको करने क्या है बड़े ध्यान से चीजों को समझना है समझने के बाद आप CTAT में आप अच्छे से अच्छे स्कोर करो उसके बाद आप जो भी वेकंस से आती है तो उसको फिल अप करो और आप टीचर बनो बहड़े हैं तरीके से बहतरे टीचर बनो ठीक है हाँ जी बहुत अच्छे बात है जुही सिंग खुजी वू तिवारी देखो मैं आपको एक कोशन बता रहा हूँ इसमें बल्लकुल बेसिक से सॉल्व करने के बाद देखो पहले मैंने जैसे कि मैंने ये लिखा है याँ पर 9 सही 9 बटे 9 गुणा वही 9 मैंने ये लिखा अब इसको देखो solve कैसे करोगे solve करने के तरीका 9 की गुणा करो 9 में तो करोगे 9 की multiply करोगे 9 में ये वालू बेलू क्या होती है पिलस का 9 बटे कितना हुआ 9 और गुणा कितना हो गया भई हमारा 9 तो आप देख रहे हो अब इसको देख रहे हो गया तरीका है आप क्या करोगे इस सवाल में आप इसमें solve करोगे पहले 99 की multiply करोगे 99 में 99 की multiply करोगे 99 में फिर क्या करोगे 99 को add करोगे upon में कितना लिखोगे 99 और multiply में कितना लिख दोगे 99 फिर आप देख रहे हो ये वाले दोनों क्या हो जाएंगे cancel कैंसिल करोगे फिर आप इन दोनों की multiply करोगे और आप इसको लिखोगे और आपका answer वहां से आ जाएगा आपका वहां से answer आ जाएगा अब इसको समझने की कोशिश कीजिएगा कि इसका देखो ये तो मैंने बता दिया आपको basic बैसिक होता है आपका पैना सिया एक रामबान होता है basic कभी भी कहीं भी जाकर fail नहीं होता है आपका ठीक है अब दुआराद समझिएगा भी देखो question ये रहा हमारा 9 सही 9 बटे 9 है अब देखो इसको करने का क्या method है भी इसको करने का क्या method है देखो बस दिहान ये रखना है देखो यहां पर कितनी बार 9 आ रहा है एक बार 9 कितनी बार 9 आ रहा है एक बार 9 तो यहां लिख लीजिएगा भी 9 यहां कितनी बार 9 है एक बार तो उसको 9 को यहां लिख लीजिएगा आगे दियान यह दना है यह कितनी बार है 9 एक बार तो यहां पर इतनी क्या लिख देनी है 0 तो इस कांसर कितना आ गया भई 90 इस कांसर कितना आ गया भई 90 इस कांसर आ गया आगे समझेगा यह कितना लिखा हुआ है भई 99 यह कितना लिखा हुआ है नौ दो बार तो हमने दो बार 9 लिख लिया दो बार क्या लिख लिख लिया नौ और यहां पर जितनी बार 9 होंगे उत ने आप 0 लिख दीजिएगा और आपका answer आजाएगा और आपका answer आजाएगा अब आप ये बताईएगा कि ये जो मैंने आपको trick बताई है आपको समझ आई या नहीं आई तो अगर आपको trick कैसी लगी जल्दी से बताईएगा मुझे ठीक है जल्दी से comment में बताईएगा बही very good रॉली रायवत राजलक्षमी यदुबंसी नमस्ते बही इतनी लेट कैसे कर रहे हो best trick वाओ गगन सरी वास्ताव अलका अच्छा लगा कोई भी digit हो कोई digit के लिए नहीं है ये केवल 9 के लिए है बेड़ा अब ठीक है इसमें एक चीजे और भी कर लेता है क्या कर देता है देखो इसमें एक चीज और भी कर देता है और वो क्या कर देता है ध्यां से जखो जैसे मैंने लिख दिया 1 upon 3 कितने लिख दिया 1 upon 3 पिलस लिख दिया 99 कितने लिख दिया 99 और इहाँ लिख दिया 96 upon इहाँ लिख दिया 99 इन्टू कितना लिख दिया मैंने 99 ठीक है ये वाले question वो है जो आपके exam में आई हुए है मैं वो question करा रहो हूँ मैंने 1 upon 5 plus लिख दिया हमने 99 into कितना लिखा 94 upon 99 into 99 अब ये दो question है इसको भी समझने की कोशिश कीजिएगा कि इसको हम कोशिश मलग किस तरीके से करते हैं थीक, आब इसको समझने की कोशिश कीजिएगा बड़े ध्यान से मेरे भाईव और भेहनो देखो, एक चीज़ ध्यान लिगएगा यहाँ पर कितना लिखा है? तीन यहाँ पर भी 3 है और यहाँ पर difference भी कितने का है 3 का अगर difference 3 3 का है तो करना कुछ नहीं है यहाँ पर जितने 9 वो ऐसे ही लिग लीजिएगा यहाँ पर जितने 9 उतनी 0 चिपका दीजिएगा वही आपका answer आजाएगा ठीक है देखो यहाँ पर difference कितने का है 5 5 का और यहां पर भी 5 है यहां पर भी कितना है 5 है अगर यहां पर भी 5 है तो यहां पर जितने 9 है यहां पर जितने 9 है उतने लिखेगा यहां जितने 9 है उतनी 0 चिपका दीजिएगा उतनी 0 चिपका दीजिएगा और इसका आंस्वर आपका आजाएगा इससे आंस्वर आपका आ जाएगा लेकिन देखो एक प्रॉब्लम और होती है अगर आप कहने लगो कि जैसे भी लिखवा 9 सही 8 बटे 9 गुणा अगर मैंने यहाँ पर 9 लिख दिया अब कहोगे जी आप ट्रिक बताईए है अपने क्या यह फेल हो जाएगी यहाँ पर तो देखो ट्रिक फेल नहीं पर इस चीज को समझने की कोशिस कीजिएगा देखो अगर आप solve करोगे 9 नाम 81 और 8 कितने होगे भी आप ऐसी जो करोगे 9 गुणा 9 पिलस 8 बटे 9 और गुणा 9 आप 9 से 9 को cancel कर दोगे 9 नाम 81 और 8 कितने होगे 89 89 हो गए तो करना क्या है देखो करना यह है इसमें actual में क्या क करना है आपको normally ऐसे करना जैसे मैं लिखे 99 यहां पर लिखे 96 यहां लिखה 99 और यहां पर भी हमने लिख दिया वे 99 हमने यहां पर लिख दिया तो इसको करने का तरीकह यह यहां पर जितने 9 है वो तो लिखने ही लिखने है यहां पर जितने 9 है उतनी 0 चिपकानी ही चिपकानी है बस इतना ध्यान देंगा जो भी इनका difference है जो भी इनका difference है 9 का 6 का जितने का भी difference है वो हैंपर हमें घटा देना है बस जो भी difference है वो यहांपर हमें घटा देना है तो देखो 10 में से 3 के 7 10 में से 3 के 7 यहां कितने बचे 9 और यहांपर कितने बचेगा 8 और यह कितने हो जाएंगे 9 तो यह इसका answer आजाएगा तो ऐसे सवाल को भी अपसॉल कर सकते हैं कोई tension नहीं लेने का है ठीक है तो कोई भी tension नहीं लेने का है एट नहीं आयागा तो यह 987 नहीं है तो आएगा ठीक हैं एक question और करा दे रहा हूँ मैं यहाँ लिखा मैं नौ 1500 नहीं लिखक है तो यहाँ पर आपका लिखा हुआ है निन्न नमे उर यह भी मैंने लिख दिया आपका निन्न नमे ये भी लिख दिया आमेने निन्यान में तो क्या करना देखो यहाँ पर जितने नौ उतने नौ यहाँ पर जितने नौ उतने जीरो चिपका दो कितने का डिफरेंस है? सुरी, यहाँ पर नौ और यहाँ पर भी नौ तो यहाँ पर कितने का डिफरेंस है? यह आप 3 बार 9 लिख होगे कितने का डिफरेंस है भी 4 का तो आप माइनस यहाँ पर 4 घटा दोगे आपका अंसर आजाएगा ठीक है तो यहाँ से आपका अंसर आजाएगा ठीक है तो यह आपकी एक होगी इस ताइप की कोशन भी आपसे पूछ लिए जाते हैं अब आप आगे समझेगा भी चीजों को और ठीक है अब देखो अब कोशन क्या होता है मैं कोशन करा रहा हूँ आपको बड़ा भैतरी उस टाइप के देखो अगर कोशन आ गया यदि आपने पढ़ा रखा है तो आप उसको बहुत ही शेकेंड में कर लोगे यदि नहीं पता है तो आप उसको नहीं कर पाऊगे क्योंकि उसका मैथड ही ऐसा होता है ठीक है उसका मैथड ही ऐसा होता है देखो कुशन ये रहा हमारा यह लिखा मैंने है वन अपाउन ए पिलस वन अपाउन बी पिलस वन अपाउन सी लिखा हुआ है और इस इकल टू में है हमारा 16 बटे 35 कितना है 16 बटे 35 तो आपको इसमें A की B की और C की वैलू बतानी है जल्दी से मुझे इसका आंस्वर करके बताईएगा भई नमस्ते अरे स्टार यादब पढ़ल है मेरे भाई पढ़ल है ठीक है ठीक बैस ट्रिक थी सर ये छोटी छोटी चीजे फसा देती है हाँ सही कह रहे हैं आप ये आप चीजे आपको टाइम ले जाएंगे पेपर में अगर आपको नहीं पता है देखो इस वाले कोशन को कर रहो मैं आपको इसमें एक मिनट दे रहा हूँ और देखता हूँ मैं एक मिनट में कौन-कौन इसका आंसर देगा आज मैं आपकी पूरी वीडियो एक एक बार रीड करूँगा मस्त बैस्ट मैथड है सर जी थैंक्यू भाई इंदरपाल राज धन्यवाद भाई आप सारी वीडियो देखेगा आपका एंग्जाम हंड़ेट परसेंट किलियर हो जाएगा ठीक है आप इस वाले कोशन को देखेगा आप इस वाले कोशन को देखो और इस कोशन को करने की मैं आपको इसतना best method बताऊंगा कि आप इसे without second में solve कर लेंगे यदि आप इसे basic से करने लगे solve तो बहुत बड़ी value हो जाती है सुन्दर सवर सजाने का साज बनाते हैं नौसक्य परिंदे को बाज बनाते हैं अब इस वाले कोशन को देखिएगा भई सर एक बात सुनो हाँ जी बताईएगा क्या सुना रहे हैं सर नाम लो एक बार मेरा तुमारा नाम आ रहा है फीज के नाम से बताईएगा आपका नाम ले लिया है आप इस वाले कोशन को जल्दी से मुझे answer बताने की कोशिश कीजिएगा यदि नहीं पता है तो मैं इसे करने की आपको method बताता हूँ या तो method कहलो या prick कहलो या आप उसका concept कहलो देखो करना क्या है से सवाल के लिए बड़े द्यान से समझना है भाईयो and भेनो और भावी सिक्षको करना क्या है देखो आपसे जब भी कभी इस टाइप की ये चीज़े दे के ये वाली value दे रखी हो और आपसे A की, B की, C की, X, Y, Z ये वाली value पूछ रहा हो तो इसको अगर आप करने लगे न तो आप बहुत ज़्यादा फस जाओगे लेकिन मैं आपको ऐसा तरीका बता रहा हूँ ऐसा method बता रहा हूँ कि कभी भी नहीं फसोगे नहीं कभी answer गलत आएगा ठीक है, देखो जैसे कि ये लिखवा 16 बटे 35 तो यहां लिखो आप 35 कितना लिखो 35 और 35 से भाग कर दो कितने 16 को कितने को भाग करो 16 से भाग करो 35 को यह कितनी वार दे रखा है देखो एक, दो, तीन वार तो भाग करो पहले देखो 16 दुनी 32 कितना आ गया 16 दुनी 32 आ गया 16 दुनी कितना आ गया वही 32 16 दुनी कितना हो गया वही 32 कितने बचे अरे कितने बचे 16 दुनी 32 कितने बचे 3 16 दुनी 32 कितने बचे 3 इस 3 से हमें डिवाइड करना है किसको 16 को फिर भाग करो देखो 3 पंजे 15 3 पंजे 15 कितना बचा 1 और 1 से हमें डिवाइड करना है 3 को तो यहां कितना आ गया 3 और यह कितना हो गया cancel out, complete divide हो गया इंदर कह रहे हैं पूरे यूट्यूब पर कोई भी सर जी इस तरह नहीं समझाया और आपने thanks सर जी paper top के लिए इतना कोई थी कि भाई धन्यवाद सभीता पढ़ाओ देखो समझो, दियान से समझो यह देखो लिखकावाई, एक बटे इसका method solve करने का जो मैं बता रहा हूँ बड़ा ध्यान से समझना है यह आपका ऐसा method है कि आप इस question को without second में solve कर पाएंगे करना क्या है, यह देखो 16 बटे 35 दे रखा है 35 को divide करना है 35 को divide किस से करना है 16 से, अगर 35 को 16 से divide करते हो, देखो 32, तो इसका मतलब यह जो 2 है, यह किस की value आ गई? एक ही, यह किस की value आ गई? एक ही value आ गई ठीक है, फिर हमने भाग करा देखो यहाँ पर 3 reminder बचा है, इस 3 को से हमने 16 को divide करा, कितना आ गए है, यहाँ पर 5 और यह value किस की आ गई? वही B की, यह किस की value आ गई भई? B की value आ गई देखो यह रखा, फिर हमने 3 पंजे 15, कितना बचा 1? 1 से हमने 3 को divide कर तो, यहाँ कितना आ गई 3, और यह किस की value आ गई भई? C की यह किस की value आ गही? C की और हमारा answer solve हो गया हमारा answer solve हो गया A की value 2, B की value पांच और C के वैलू कितनी आगए वे तीन ये हमारे answer आ गए अब मुझे बताइएगा कि इस वाले method से किस किस के समझ में आ गया जल्दी से बताइएगा इस वाले method से किस किस के समझ आ गया ठीक है जल्दी से बताइएगा देखो बहुत बच्चों के answer भी आ रहे हैं ठीक है मेरा आ गया अंकित का भी सभी का answer आ गया बहुत अच्छे भई गुड जॉब सार थैंक यू भई आई लाव यू सर विंदपाल कह रहे हैं आई लाव यू टू भई ठीक है मज़ा आ गया अमंज नहीं आया फिर से समझा दीजिएगा सर माल लो सर अगर सेंख्या ना कटे तो कोई दिक्कती नहीं है ना कटे हमें तो केवल ये वाला भागफल लेना है मेरे भाई क्या लेन सब और भी मैं कुशन करा रहा हूं टेंसन नहीं लीजिएगा मज़ा आ गया सर अंकित बोल रहे हैं हम खुस हो गहे नमन बोल रहे हैं द्वारा समझेगा ये जो 35 है 35 को डिवाइड गरा 16 से 16 दूनी 32 जो जो भी भागफल आया वो वैलू आ गही एक ही फिर हमारा कितना नैंसी यादा बोल रही है मैं दन्यवाद वैरी नाइस ट्रिक सार धन्क्यू थैंक्यू थैंक्यू आगे समझेगा एक कोशन और दे रहा हूं देखो अब आप सोच रहे होंगे न कि ये वाले जो मैधड है ये कैसा है अब देखो समझो नेक्स कोशन समझो एक कोशन और कर आ रहा हूं मैं ये लिखवा वन अपाउन ये कितना लिखवा है देखो टू ए पिलस ये कितना लिखवा है वन अपाउन ये कितना लिखवा है वन अपाउन और बरावर में है हमारा 30 बटे 43 कितना है 30 बटे 43 ये हमारा लिख़ा हुआ है आपको वैलू बतानी है पता किसकी 2A की आपको value बतानी है B की आपको value बतानी है 4C की और आपको value बतानी है D की इनिकी आपको value बतानी है भाई यह उमें और बहनों मेरे जल्दी से बताईएगा इसका answer क्या आएगा इसका answer क्या आएगा जल्दी से बताईएगा आ गया sir बहुत अच्छे बहुत अच्छे। आपको सुन्दर नाम है पिरिती ठीक है मनु यादव कहा रहे हैं सर में live class नहीं ले पाता लेकिन बाद में class रोज लेता हूं बहुत अच्छी बात है भई निनिन बर्मा कहा रहे हैं नाइस ट्रिक ठीक है गजाव साजिद कहा रहे हैं वही गजव यदि आपको ना हमारी चीज़े बहुत अच्छी लगती हैं सांधार लगती हैं तो हम आपसे कोई पैसे तो नहीं लेते लेकिन आप क्या करना है आप मारी वीडियो को सेर करना है दर्मेंदर प्रिजापति यार 1 2 3 4 किस तरीके से बता रहे हूं चलो देखते हैं इस तरीके से मुझे तरी भी आद नहीं है देखो समझिएगा यह लिखा हुआ है 30 बटे 43 तो हमें डिवैड किसको करना है 43 को इसको डिवैड करना है 43 को हमें देखो यहां लिखा हमने 43 और कितने बचे 3 13 से हमें डिवैड करना है किसको 30 को 36 कितने बचे 4此 से डिवैड करना है 13 को 4 से डिवैड करना है 13 को 4 के //ивает करोगे 4 तो 4 एकप कितने होगे 4 और k pipelines क्या हो गए टिवैड तो दियान रखिएगा जो यहाँ पर यह लिखा हुआ होता है उसी की value निकल कर आती है तो देखो 2A की value कितनी होगी मेरे भाई 2A सभी का answer सही आया है भाई B का answer कितना आ गया 2 4C का answer कितना आ गया 3 और D का answer कितना आ गया 4 देखो सभी student का answer आ चुका है जो भी हमारी class को attend करें 1, 2, 3, and 4 इसका answer आ गया अब देखो अब आप बताईएगा कि इस question को करने में आपको कितने minute लगे हैं बताईएगा अब मात 30 second में question को solve कर रहे हैं वाउ मज़त है सर मज़ा आ गया सर मेरी नाम फिजा अफिजा आया अच्या thank you बई कोई बात ने सर मैथ यहां से जो होगा बाकी classes कौन सी सी टैट कले देखो आप क्या करना है यह वाली class लेते लीजिएगा और बाकी आपके जो level 2 है न level 2 में आपकी geometry होती है जैसे की आपका अटिग्नोमेट्री होती है जो एडवांस मैथ का होता है मैं वहां से हाँ नायाब दरपाठी टैंसन नहीं लीजिएगा यह सारी चीज़े आती है ठीक है मैं आपको और कोश्चन करा रहा हूं बई देखो और आपके कोश्चन अभी कलना मैं आपको फिर सिंप्लिफिकेशन कराऊंगा सिंप्लिफिकेशन में और बहतरी बहतरी सारी चीज़े बतानी बताऊंगा टैंसन नहीं लीजिएगा नेक्स कोश्चन लिखेगा भई देखो यह लिखा हुआ है हमारा 1 upon A plus 1 upon B plus 1 upon C plus 1 upon D और is equal to लिखा हुआ है 21 बटे 61 और आपकी बार आपको value बतानी है बता है किसकी value बतानी है मेरे भाई A plus B plus C plus 2 D की आपको value बतानी है कि कितनी आएगी ये है आपके लिए भाई question ये आपके लिए है भाई एक question है आपको इसको बताना है ठीक है बाई सार जी ठैंक्स स्टार यादव जल्दी से इस कांसर बताईएगा भाई जल्दीशे जल्दीशे comment देखो उपर मेरा क्या कहना चाह रहे हैं आप इस वाले इतने question को solve कीजिएगा भई अचिए आपका जो साइंस की क्लास चल रही है वह आप उसे लेती लीजिए का continue और आपका जो मैं मैं ताब लेवल वन और लेवल टू की लिए करा रहा हूं तो आप इस वाली क्लास को नौबजे वाली को को अंड्रेट परसेंट लीजिएगा ठीक है दूसरे इसमें क्या क कि जो आपका अभी मैं advance math start करने वाला हूं इसी में जल्दी से आपको time table बता दिया जाएगा कि हम कभी start कर रहे हैं या आप एक काम कर सकते हैं हमारा एक BPSC का बैच चल रहा है BPSC का math का बैच चल रहा है वो start होता है 8 वजे से वो start होता है 8 वजे से वो 5 to 8 के लिए ही है 5 to 8 के लिए ही है 6 to 8 के लिए वो इसके लिए वो 6 to 8 के लिए तो आप एक काम भी कर सकते हैं वहां से कि वहां पर मैंने आपको algebra करा दिया है algebra करा दिया है mensuration करा दी है mensuration करा दी है ठीक है और आपको मैंने इसमें percentage करा दिया है उसमें percentage करा दिया है profit and loss करा दिया है और हमारी अब आप उसमें geometry चल रही है उसमें चल रही है भी हमारी geometry तो आप उसमें ये सारे चप्चक वहां से भी पढ़ सकते हैं बाकी जब आप किस वाले batch में start होंगी तो आप उसमें सब चीजों को revise कर लेंगे सर थैंक्स class बहुत नाइस बट शिलो अच्छ शिलो मोशन में नहीं है टैंस न लीजिएगा मैं speed बढ़ा दूँगा इस बाद से बेफिकर रही है ठीक है देखो आप यह कह रहे हो अभी हमारे class 15 तारीक से चलाता है दस दिन में नहीं हुए मैंने आपको नंबर सिस्टम डेसिमल और फ्रेक्शन यह तीन चैप्टर करा दी है कल मैं आपको सिंप्लिफिकेशन स्टार्ट करूँगा ठीक है सिंप्लिफिकेशन करने आने के बाद फिर आपका मैं आपका परसेंटेज प्रॉफिल और एसाई सी यह वाले बहुत बेशीक बहतरी त्रिक से बताऊंगा और उन सारी चीजों को ठीक है ठेंक्स सर बताने के लिए धन्यव मैं समझ आ रहा है भी धन्यवाद आप पढ़ते रहिएगा गुरुजी आठ बजे वाली क्लास की प्लेलिस्ट भी बनी है हाँ उसकी क्लास की प्लेलिस्ट भी बनी हुई है तो इस वाले कोशन को भी आप सॉल्व कर सकते एक सट को डिवाइड करिएगा ट्वेंटीवन से देखो 20 या 21 कितने बचे 11 से दो गैं, 12 बचे, फिर 19 कितने हो गैं, 19 कितने बचे दो नाम 18 फिर रहा, यह कितना बचा एक God जब हमने दो को डिवाइड करा, तो एक दुनी कितने हो गए भई, दो, एक दुनी कितने हो गए भई, दो, और ये आपका अंसर आ गया, ये किसकी वैलू आ गए भई, आपकी A की, ये किसकी वैलू आ गए B की, ये किसकी हो गए C की और ये किसकी हो गए वैलू D की, तो देख चार चौध है और दो कितने होगे सोल है तो इसका आंसवर आ गया हमारा सोल है 16 इसका आंसवर आ चुका है ठीक है जय हिंदुस्तान कह रहे है सर आप आदित्य रंजन सर की तरह लगते हो अच्छे आप अब देखो समझने की कोशिश कीज़ेगा यह आपका मैंने आपका फ्रेक्शन और आपका डेसिमल आपका नंबर सिस्टम में जो चीज आपको एक चीज बताता हूं यदि मैं आपको नं आपकी क्लास के लिए सफिशेंट है ठीक है तो आपकी यह सारी चीज हो गई अब एक चीज समझेगा देखो मैंने आपको कुछ कोशन जो पीडियाफ के ते वो सारे कराए कुछ कोशन के अपने पास से ट्रिक बताई कोशन कराए बाकी यह वाले कोशन आते हैं यह भी आप आपको करा दिये हैं ठीक है अब हम कल को अपना नया टॉपिक उठाएंगे और हमारे टॉपिक होगा सर प्लेइलिस्ट कहां से मिलेगा आपका जो दीपी का उपाध्य है प्लेइलिस्ट यूट्यूब पर ही मिल जाएगा ठीक है आप तो आप टैंसर नहीं लीजेगा अब तो आप मुझे यह बताईएगा कि जो मैंने आपको बताया है वो सारी चीज समझ आई है या नहीं आई है जल्दी से बताईएगा भाई ठीक है बहुत अच्छा क्लास पूजा कुमारी तुम अपनी भी सुनाई हो सुनाओ जल्दी से भाई आठ वाली क्लास में बॉफरिंग वह तो होती है चलो उसके लिए भी देखते हैं ठीक है आज वो क्लास 11 बजे से है बीपेसी वाली आप उसमें भी जुड़िएगा उसमें जोमेट्री स्टार्ट किये हुए हैं ठीक है उसमें जोमेट्री पढ़ेंगे ओके बाई अब जिर्फ ने आपको ब compass अच्छे समस्ज्वें आया होग हैं अब आपको करना क्या है अपने क्लास को दोस्तों का साथ भाई बहने घ्यान को सब्सक्राइब के जेगा तब हैंवे नाचेजा